हेलो एवरीवन, आज मैं शेयर कर रही हूँ fish curry की रेसिपी। तो मेरे तरीके से बना के देखें, कभी-कभी नया तरीका नया टेस्ट भी अच्छा लगता है। तो ये मैंने एक किलोग्राम फ़िश को अच्छे से वॉश करके रख लिया है और ये मैंने एक कढ़ाई रखी है, इसमें मैं तीन से चार टेबल स्पून ऑयल डालूँगी। एक्चुअली मेरी सासू माँ बिना फ्राई किए हुए फ़िश नहीं बनाने देती हैं, इसलिए पहले मैं इसे ऑयल में हल्के से फ्राई कर रही हूँ। इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं फ्राई करना है। उनका कहना है कि फ्राई करने से स्मेल नहीं आती है और अच्छी बनती है। वैसे ज़्यादा फ्राई बिल्कुल नहीं करना है, वरना आपकी जब आप इसे मसाले में डालेंगे ना तो ये बिखरने लगेगी। तो बस सिर्फ इसे ऑयल में डालना है, देन इसे टर्न करना है और बस अब ये हमारी फ़िश जो है फ्राई हो चुकी है, इसे निकाल लेंगे हम एक प्लेट में। तो ये मेरी सासू माँ का तरीका है, अगर आप चाहें तो बिना फ्राई किए डायरेक्ट मसाले में फ़िश को भी डाल सकते हैं। चलिए अब हम इसका ये जो ऑयल बचा है इसे छान लेते हैं एक कटोरी में और इसी ऑयल का यूज़ हम करी बनाने में भी कर लेंगे। अब मैंने एक बड़ा सा पतीला रखा है। फ़िश बनाने के लिए थोड़ा बड़ा बर्तन ही यूज़ करें, क्योंकि उसे चलाने में क्या होता है ना, उसके पीसेस बहुत जल्दी गल जाते हैं और टूट जाते हैं। तो मैंने इसमें चार से पाँच बड़ा चम्मच जो सब्जी का चम्मच होता है उससे डाल लिए हैं। अब मैं ले रही हूँ कुछ खड़ा गरम मसाला। मैंने दो तेज़पान के पत्ते लिए हैं, एक बड़ी इलायची का पीस लिया है और ये दालचीनी का बड़ा सा पीस लिया है। ये मैं कुछ लौंग ले रही हूँ, देन कुछ काली मिर्च, और ये मेरे पास ये जो लच्छे होते हैं, इसे हमारे यहाँ लच्छे बोलते हैं और कुछ लोग इसे छड़ीला छबीला भी बोलते हैं, तो ये भी ले लिया मैंने। और सबसे पहले ऑयल में हम इसे डाल के फ्राई कर लेंगे। अब मैंने एक किलोग्राम फ़िश ली है, उसके लिए मैं दो बाउल भर के पिसी हुई ऑनियन डाल रही हूँ। आप ये समझ लीजिए कि ये फाइव से सिक्स ऑनियन है। तो इसे मिक्सी में मैंने दरदरा सा पीस लिया है। अब हमें इसे फ्राई कर लेना है। ऑनियन हल्की सी फ्राई हो जाएगी तो मैं इसमें आधा बाउल भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। ये बहुत ज़्यादा बड़े साइज का बाउल नहीं है, मीडियम साइज़ का है। तो आधा बाउल अदरक लहसुन का पेस्ट। और वैसे मैं जो मसाले यूज़ करती हूँ, अगर आप उससे थोड़ा कम भी यूज़ करेंगे ना तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मेरे घर जॉइंट फैमिली है, मैं मसाला ज़्यादा ही यूज़ करती हूँ। मेरे घर पे ग्रेवी भी ज़्यादा चाहिए होती है सबको। ओके, तो अदरक लहसुन और प्याज को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका कलर चेंज हो गया है, स्मेल भी नहीं आ रही है इसमें। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। ये धनिया पाउडर है, मैं आपको दिखाती हूँ चम्मच से कितना है। तो ये टोटल फोर स्पून है। और अब मैं मिर्च भी दिखा देती हूँ कि कितनी है। तो ये वन, देन ये टू, थ्री, फोर और ये वन स्पून रह गई है प्लेट में, मीन्स फाइव स्पून है। तो अब आप अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा भी डाल देंगे, चलेगा। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक है। इन्हें डालने के बाद थोड़ा सा पानी डाल दें और अब हमें मसाले को अच्छे से भुनाई करनी है। मसाला अच्छा भुना हुआ होना चाहिए, वरना फिर सब्जी में टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो अभी आपको यहाँ पर लग रहा होगा कि इसमें ऑयल बहुत कम है। तो ऑयल मैंने इसमें इसलिए कम रखा है क्योंकि मैंने जो fish fry की है उसमें काफ़ी ऑयल है। ये भी हमने ऑयल में फ्राई की थी।
तो अब ये जो मसाला है ये अच्छे से भुन चुका है और अब हमने जो fish fry की थी वो इसमें डाल दूँगी मैं। अब यहाँ पर आपको खूब चम्मच घुमाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फ़िश के पीसेस जो होते हैं बहुत जल्दी टूट सकते हैं और ये बहुत जल्दी बिखर भी सकती है मसाले में, इसलिए बिल्कुल धीरे से चम्मच चलाए, अच्छे से मसाले में इसे मिक्स कर दे। बहुत ज़्यादा देर नहीं कुक करना है। ये मैंने गर्म पानी डाल दिया है इसमें क्योंकि गर्म पानी से ये फटाफट से कुक हो जाएंगी। इसमें उबाल भी आ गया है। ठंडा पानी डालने से क्या होगा कि बहुत टाइम लग जाएगा और इतने में हो सकता है कि फ़िश बहुत ज़्यादा गल जाए क्योंकि मैंने ऑलरेडी फ्राई कर रखी है और मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल दिया है और बस अभी हमारी फ़िश रेडी है। इसमें मैंने ऊपर से हरा धनिया डाल दिया है। अच्छा, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दे और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। Thank you.